EPS पचानवे पेंशन पेंशनर्स की तरफ से सरकार पर आ रही ये बड़ी बात, सरकार का चुनावी अहंकार। हम बूढ़े जरूर हैं, मगर मरे हुए मुर्दा नहीं। सूचनाजी न्यूज, छत्तीसगढ़। EPS पचानवे पेंशन, EPS पचानवे पेंशन का मामला शांत होने वाला नहीं है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज Provident Fund ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ आवाज उठाई जा रही है। EPFO, EPFO पर भड़ास निकालने वालों का जत्था बढ़ता जा रहा है। आचार संहिता लगने के बाद सरकार से मिलने वाली सारी संभावनाओं के द्वार बंद हो चुके हैं। ऐसे में EPFO की कार्य संस्कृति और सहयोग न मिलने का आरोप लगाया जा रहा है। पेंशनर्स आके सांघा ने पोस्ट किया, लिखा EPFO के माध्यम से मजदूरों का खुलेआम शोषण हम सभी जानते हैं। पंजीकरण के बाद या पंजीकृत नहीं हो जाता है तो पंजीकरण के बाद वे बिना और चिकित्सा सुविधा के माप प्राप्त करते हैं। सभी यूनियन और संगठन भारत में इसे होते हुए देख रहे हैं। उन्हें श्रमिकों को सक्रिय रूप से शिक्षित और सुरक्षा करनी चाहिए या उनकी दुकानों को बंद करना चाहिए। एनएसी की ओर से कोई फतवा जारी होना चाहिए। अनिल कुमार नमदेव ने अपनी भड़ास निकालते हुए लिखा, विवेक काम नहीं कर रहा है कि EPS पचानवे पेंशनर्स अपना कीमती वोट लोकसभा चुनाव में सदुपयोग कैसे करें। दिमाग कहता है हाँ और दिल कहता है ना। सभी ऊहापोह की स्थिति में हैं। आपकी राय क्या है? क्या एनएसी की ओर से कोई फतवा जारी होना चाहिए? जो पेंशनर्स का काम करेगा वही देश पर राज करेगा। सोशल मीडिया पर सक्रिय रहने वाले पेंशनर्स इंद्रनाथ ठाकुर ने लिखा, जो पेंशनर्स का काम करेगा वही देश पर राज करेगा। जो उनका हक मारेगा उसका हाल चुनाव बताएगा। सरकार का चुनावी अहंकार। हम बूढ़े जरूर हैं, मगर मरे हुए मुर्दा नहीं। सरकार भलीभांति जानती है कि एनएसी पूरे भारत के हर राज्य के हर जिले में एपोलिटिकल बुजुर्गों का संगठन है। हम किसी दल के पीछे घूमने वाले लोगों की जमात नहीं है। हम करुणा और शांति, प्रेम और भाईचारे के साथ जीना पसंद करते हैं। हद की भी कोई हद होती होगी। 2013 में बीजेपी ने हमारे संगठन से वादा किया था कि जब वह सत्ता में आएगी तो EPS पचानवे के पेंशनर्स के साथ न्याय करेगी।
आठ सालों के अनवरत शांतिपूर्ण इस आंदोलन को असीम धैर्य और विनीत भाव से हमने सरकार के समक्ष रखने की कोशिश की है, फिर भी ढाक के तीन पात ही दिखाई दे रहा है। ईपीएस पचानवे HIGHER PENSION, जिस सीपीएफ ट्रस्ट को EPFO बताता रहा सही, पेंशन की बारी आई तो बता रहा गलत, फॉर्म किया कैंसिल। EPFO हर साल सीपीएफ ट्रस्ट के खाते रिकॉर्ड की करता है जांच, लेता है शुल्क, पेंशन फॉर्म कैंसिल करने का दाव पड़ा उल्टा। एल एम सिद्दीकी ने कहा, ट्रस्ट रूल्स का हवाला देकर सदस्यों को उच्च पेंशन से वंचित करने का प्रयत्न महज एक साजिश। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन बुरी तरह से फंसता दिख रहा है। ईपीएस पचानवे HIGHER PENSION को लेकर EPFO, EPFO का घेर लिया गया है। पेंशनर्स ने तर्क के साथ ऐसी बात बोल दी है कि कानूनी नज़र से EPFO का बचना नामुमकिन दिख रहा है। सेल, सेल के Bhilai steel plant, Bhilai steel plant समेत कई प्लांट के कार्मिकों का ज्वाइंट ऑप्शन फॉर्म निरस्त करने का मामला सामने आ चुका है। डिमांड लेटर को वापस लेने और जमा चेक को वापस करने से हड़कंप मचा हुआ है। पूरी जिम्मेदारी और आरोप सेल के सीपीएफ ट्रस्ट पर लगते रहे। अब EPFO ही फंसता दिख रहा है। ईपीएस पचानवे पेंशनर्स राष्ट्रीय संघर्ष समिति छत्तीसगढ़ के अध्यक्ष एल एम सिद्दीकी ने सूचनाजी डॉट कॉम को बताया कि एक गैरकानूनी परिपत्र 31 मई 2017 के द्वारा एग्जेम्प्टेड एस्टैब्लिशमेंट्स में कार्यरत अथवा रिटायर्ड एम्प्लॉइज को इस लाभ से वंचित कर दिया गया था। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के जांच अधिकारी पर सवाल। एग्जेम्प्टेड, अनएग्जेम्प्टेड एस्टैब्लिशमेंट्स पर EPFO घेरते हुए एल एम सिद्दीकी ने गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि एग्जेम्प्टेड एस्टैब्लिशमेंट्स के सभी खातों और रिकॉर्ड्स की जांच समय-समय पर कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के जांच अधिकारी द्वारा किया जाता है और इसका प्रशासनिक शुल्क भी वास्तविक वेतन के आधार पर एम्प्लॉयर से कर्मचारी भविष्य निधि संगठन द्वारा वसूला जाता है। आपत्ति क्यों नहीं की? अगर नियोक्ता द्वारा सीमित वेतन से अधिक वेतन हो जाने पर भी पेंशन फंड में वर्षों से लगातार अंशदान किया गया तो उस समय उन्होंने आपत्ति क्यों नहीं की? जाहिर है कि इसे कभी भी भविष्य निधि संगठन द्वारा आपत्ति योग्य समझा ही नहीं गया और बाद में सुप्रीम कोर्ट का निर्णय भी 4 नवंबर 2022 को आ गया।
वास्तविक वेतन पर PF फंड के लिए अंशदान किया गया। भविष्य निधि संगठन ने अपने परिपत्र 22 जनवरी 2019 द्वारा अपने क्षेत्रीय कार्यालयों को निर्देशित किया था कि कर्मचारी और नियोक्ता द्वारा जहां वास्तविक वेतन पर PF फंड के लिए अंशदान किया गया है और जिसे भविष्य निधि संगठन ने स्वीकार भी कर लिया है, ऐसे हालात में यह मान लेना चाहिए कि EPF एक्ट उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत पैरा 26 का अनुपालन कर लिया गया है। इसलिए ट्रस्ट रूल्स का हवाला देकर सदस्यों को उच्च पेंशन से वंचित करने का प्रयत्न महज एक षड्यंत्र प्रतीत होता है, जो अन्यायपूर्ण और असंगत है। EPS 95 pension news, पेंशन भोगी सरकार से नहीं मांग रहे भीख, कंट्रीब्यूशन का ब्याज ही बनता है पंद्रह हजार पेंशनर्स ने लिखा, न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये को बढ़ाने की मांग जायज नहीं लगती है, जबकि वे सरकार से भिक्षा नहीं मांग रहे हैं। सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। EPS 95 पेंशन पर पेंशनर्स की अलग ही रणनीति बनी हुई है। लोकसभा चुनाव से पहले सरकार की चौखट पर हाजिरी लगाने वाले पेंशनर्स अब तरह-तरह की बातें कर रहे हैं। एक पेंशनर्स ने लिखा, प्रिय मतदाता, मैं आप सभी से अपील करना चाहता हूं कि आप EPS 95 वृद्धावस्था पेंशनर्स का समर्थन करें, जिन्होंने न्यायाधीश पक्ष द्वारा न्यूनतम पेंशन के मामले में धोखा खाया है। मुझे आपसे याचना है कि आप चुनावी दिशा में प्रचार करें और कम से कम 10 व्यक्तियों को पेंशनर्स के पक्ष में जोड़ने का प्रयास करें। वृद्धावस्था पेंशनर्स के समर्थन में आपका सहयोग महत्वपूर्ण है। न्यूनतम पेंशन बढ़ाने का इंतजार। शशि नायर ने लिखा, दयनीय स्थिति है कि कोई भी EPS 95 पेंशन भोगी मेरे संदेश को देख या साझा और पसंद नहीं कर रहा है, जबकि मैंने फेसबुक, एक्स और यूट्यूब में पोस्ट किए थे। ये लोग न्यूनतम पेंशन बढ़ाने का इंतजार कर रहे हैं। वहीं अनिल कुमार नमदेव ने लिखा, 95 कुछ देर सुस्ता लें, हमारा भी समय जरूर आएगा। इस पोस्ट के साथ राजेश खन्ना के गाने का एक वीडियो भी शेयर किया गया। कहाँ गई मोदी जी की गारंटी? पेंशनर्स इंद्रनाथ ठाकुर के पोस्ट में पेंशन भोगियों का दर्द साझा किया गया है। उन्होंने लिखा कि जो सरकार देश के बुजुर्गों और लाचारों की परवाह नहीं करती है, बल्कि उनके जमा धन को भी जब्त कर लेती है, वो देश का कभी सगा नहीं कहला सकता है। जिस सरकार का अहंकार देश के बड़े बुजुर्गों की शांतिपूर्ण एवं करुणामय पुकार से सहम नहीं जाता है, उसे उनका श्राप लगना स्वाभाविक है।
सरकार किसान प्रोटेस्ट तथा सीएए कानून के विरोध में किए गए हिंसात्मक आंदोलन की भाषा को ही समझ सकती है। उसे बूढ़े बुजुर्गों का न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये को बढ़ाने की मांग जायज नहीं लगती है, जबकि वे सरकार से भिक्षा नहीं मांग रहे हैं। अपने कंट्रीब्यूशन का उचित ब्याज भी पंद्रह हजार बनता है, किंतु न्यूनतम पेंशन के लिए उनकी मांग उसकी आधी रकम सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा था, किंतु भारत की सरकार को यह मंजूर नहीं हुआ। कहाँ गई मोदी जी की गारंटी?